मुरादाबाद रोड स्थित एग्रॉन रेमेडीज दवा फैक्ट्री में केमिकल के रसाव से आठ महिलाएं बेहोश हो गई, जिन्हें एक निजी अस्पताल में भर्ती कराया गया है। इनमें से दो की हालत गंभीर है। कंपनी प्रबंधन की ओर से बताया जा रहा है कि गुरुवार शाम दवा फैक्ट्री में कार्य के दौरान अचानक सायरप बनाने वाला केमिकल जमीन पर गिरा, जिससे वहां मौके पर मौजूद कुछ महिलाओं को केमिकल की गंध से स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां शुरू हो गई। उत्तर प्रदेश के आगरा में गणेश प्रतिमा विसर्जन करने आए चार युवक यमुना नदी में डूब गए। युवक गहरे पानी में अपनी जान बचाने की हर संभव कोशिश कर रहे थे, मगर उनकी हर कोशिश नाकाफी हो रही थी। उन्हें डूबता देख अठारह साल की मोहिनी ने बिना अपनी जान की परवाह किए नदी में छलांग लगा दी। मोहिनी ने एक एक कर चारों युवकों की जान बचा ली। ओडिशा के भरतपुर थाने में सेना के एक अधिकारी और उनकी मंगेतर के साथ मारपीट मामले में नई जानकारी सामने आई है। पीड़िता महिला ने आरोप लगाया है कि थाने के इंस्पेक्टर इंचार्ज और एक अन्य अधिकारी ने उनके साथ यौन उत्पीड़न भी किया था। ओडिशा पुलिस ने कार्रवाई करते हुए थाने के पांच पुलिसकर्मियों और अधिकारियों को सस्पेंड कर दिया है। यूपी के गाजियाबाद में घंटाघर स्थित रामलीला मैदान में आयोजित कार्यक्रम में एक छात्र को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा एक मोबाइल फोन मिला। वहीं कार्यक्रम से बाहर निकले छात्र से किसी ने मोबाइल फोन छीन लिया। उधर छात्र से मोबाइल फोन छीने जाने के मामले में पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने तंज कसते हुए पूछा है कि देने वाला और छीन के वापस लेने वाला दोनों एक ही पक्ष के थे क्या? सुप्रीम कोर्ट का YouTube Channel हैक होने की खबर सामने आई है। समाचार एजेंसी एएनआई के मुताबिक यूट्यूब पर सुप्रीम कोर्ट सर्च किए जाने पर अमेरिकी कंपनी रिपल के वीडियो दिख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के चैनल पर क्रिप्टो करेंसी एक्सआरपी के एड वीडियो दिख रहे हैं।